अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे Laughing Buddha के बारे में। Laughing Buddha की मूर्ति संपन्नता की प्रतीक मानी जाती है। समझा जाता है कि Laughing Buddha की मूर्ति लगाने से घर में सफलता और संपन्नता आती है। वास्तव में हंसते हुए बुद्ध की यह मूर्ति अपने हास्यपूर्ण रूप से घर में खुशियों की वाइब्रेशन उत्पन्न करती है। मुस्कुराना संक्रामक है, हंसी भी लगभग संक्रामक है। किसी भी हंसते हुए व्यक्ति को देखकर हमारे दांत मुंह से बाहर आने के लिए आतुर हो जाते हैं। Laughing Buddha भी एक ऐसा ही सुविचारित प्रतीक है। हंसती हुई मूर्ति को देखकर भी मनुष्य प्रसन्नचित्त हो जाता है। इसीलिए इसको घर के मुख्य द्वार के सामने लगाने का विधान किया गया है, ताकि घर में हर व्यक्ति हंसते हुए घुसे। जिस घर के निवासी प्रसन्न चित्त रहते हैं, वहां आर्थिक संपन्नता खुद ही खींची चली आती है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा Laughing Buddha के बारे में। उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।